गुड मॉर्निंग टू एवरीवन तो हमने exercise3.3 स्टार्ट कर दी थी। तो मुझे नहीं लग रहा कि किसी को कुछ प्रॉब्लम आई है इसमें अभी तक का 3.3 तक। तो अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो मेरे को बता दीजिएगा, मैं इनके बाकी क्वेश्चन बना लूँगा। तो 3.3 के नाइन्थ क्वेश्चन पूछा था कि ये कैसे सॉल्व होगा, उससे पहले कोई क्वेरीज नहीं थी। तो मेरे को लग नहीं रहा कि आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है इन पे। ठीक है तो नाइन्थ क्वेश्चन पे हम लोग देख लेते हैं एक बार जल्दी से। अगर आपको लगता है कि बाकी क्वेश्चंस भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप पूछ सकते हैं। ठीक, ऐसा कुछ हमें आपको फिगर दे रखा है। ठीक तो इसमें x कहाँ दे रखा है, हमें यहाँ पे को दे रखा है x। ठीक, ये के आर एल यू। ऐसा नहीं है कि मैं अभी वीडियो नहीं बना रहा हूँ तो आप क्वेश्चन ही नहीं पूछेंगे कि चलो हम लोग कहीं और से कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि हमारे समझ में नहीं आ रहा तो पूछिए, तभी एक इंटरेस्ट बना रहता है, वरना मेरी वीडियो बनाना बेकार है। क्योंकि अगर वीडियोस को कोई देख नहीं रहा, मैं खाली लगा हूँ यहाँ पे मेहनत करना, ये भी बेकार है। तो आपको अगर समझ में आ रहा है तो आप कंटिन्यू करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जहाँ पे को आपको लगता है कि नहीं ये क्वेश्चन नहीं आ रहा तो वो मेरे को बताइए, मैं उसकी वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो जैसे नाइन्थ क्वेश्चन पूछा था मेरे से कि सर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ आपको 120 का एंगल बन रहा है। ठीक, ये आइस और एल का एंगल हमें दे रखा है 70 का एंगल। अगर मैं इन दोनों फिगर को अलग अलग बना दूं तो एक फिगर कैसे बनेगा इसके साथ, अगर ये एंगल है तो ये इसके साइड की साइड है ना, पैरेललोग्राम पढ़ रहे हैं हम लोग, तो ये डेड डैश करके जो लाइन बन रही है ये इसके साइड है। ठीक, अगर ये इसके साइड की साइड है तो ये हमें पड़ रहा है एस है, ये के है, ये आर है और ये आई है। ठीक, सेम अगर हम लोग याली साइड की बात करें, इस साइड ट्रायंगल की, देखो मेरे को लग रहा था कि कुछ हमने थोड़ा सा गलत बना रखा है, ये ऐसा कुछ जा रहा होगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये इसके ही पैरेलल है, किसके वाले के पैरेलल है, दूसरे वाले के पैरेलल है। तो फिगर बनाते हुए समझ में आ जाता है कि अगर ये लाइन इस साइड को आ रही है तो अगली लाइन कहाँ आएगी, यहाँ को आएगी। ठीक, कोशिश कीजिएगा कि सारे के सारे फिगर हमारे पेंसिल से बने होने चाहिए। ठीक, तो ये एंगल क्या है हमारे पास, ई है, ये सी है, ये 70 है और ये यू है। अगर ये 70 है तो हमने पैरेललोग्राम पढ़ा है कि इसके अपोजिट एंगल सेम होते हैं, तो ये भी कितना हुआ 70। अगर ये 70 तो ये कौन सा एंगल, एंगल ई की बात करो, ये कितना हो जाएगा 70 हो जाएगा। सेम हमें पता है कि ये कितना है हमारे पास 120 का एंगल है। हमने पढ़ा कि इन दोनों एंगल का सम कितना होता है 180 होता है। ठीक है, angle K plus angle S equal to 180 होना चाहिए। यही पढ़ा है हमने, कहाँ पढ़ा था ये हमने, क्लास सेवन्थ में पढ़ा था। जब हम ऐसा कुछ कर रहे थे हमने क्या था, इन दोनों साइड का एंगल कितना होता है 180 होता है। अगर इसको ऐसे ना बना के मैं अगर ऐसे बना दूं तो भी कोई प्रॉब्लम थोड़ी कि इन दोनों का एंगल भी कितना होगा 180 ही तो होना है। ये दोनों क्या है हमारे पास पैरेलल साइड्स हैं, देखो ये दोनों हमारे पास क्या है पैरेलल साइड्स हैं। यहाँ भी हमारी ये दोनों क्या होती हैं पैरेलल होती हैं, तभी तो हमारा ये एंगल 180 का बनता है। ठीक है, इन दोनों का सम, सॉरी इन दोनों का सम कितना होता है 180 होता है। तो सेम यहाँ पे और इन दोनों के एंगल का सम कितना होना चाहिए 180 होना चाहिए। ये 20 है, वन, वन ट्वेंटी है तो ये कितना हो जाएगा 60 डिग्री, तभी हो सकता है। तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास 60 डिग्री। तो 70 और 60 इसको ऐड कर लेंगे हम लोग, कितना हो जाएगा 130।
ये इन दोनों का सम 130 और ये क्या बना रहा है, एक ट्रायंगल फॉर्म कर रहा है। देख रहे हो आप, मैं आपको ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल है, ऐसा कुछ ट्रायंगल दिख रहा है हमें आपको, ई एस, इस वाले पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए, ठीक है, कुछ भी पॉइंट दे सकता हूँ, मैं इसको ओ दे देता हूँ। तो ये क्या बन रहा है, हमारा ट्रायंगल बन रहा है। अगर ये 70 है, ये 60 है, तो ये एंगल कितने का होगा, हमने पढ़ा कि total sum 60 plus 70 plus x equal to 180 होता है। तो हम लोग पढ़ सकते हैं कि 130 plus x equal to 180, तो एक्स इक्वल टू कितने का, 50 डिग्री का एंगल बनाएगा। इतना सिंपल था, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू कितनी आ जाएगी, 150 डिग्री आ जाएगी। और कोई क्वेश्चंस जिसमें आपको प्रॉब्लम है तो आप बता सकते हैं कि सर इसकी वीडियो बनाइए, तो मैं उसकी वीडियो बना करके आपको दे दूंगा, ठीक है। Thank you for watching.